नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में आप सभी का। दोस्तों, आप भी अपनी घोड़ी में नाच डालना चाहते हो, डांस सिखाना चाहते हो, तो आपकी घोड़ी कौन सी है ये आपको पहचानना है कि क्या आपकी घोड़ी डांस लायक है, क्या आपकी घोड़ी को नाच सिखा सकते हो। तो पूरी जानकारी आज इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आप कौन सी घोड़ी में आप डांस सिखा सकते हो, कौन सी घोड़ी में आप नाच डाल सकते हो। पूरी जानकारी इस वीडियो में बताएंगे, वीडियो को लास्ट तक बने रहिए आप हमारे साथ में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों सभी से मेरी एक छोटी सी गुजारिश, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि अगले वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। दोस्तों, जो आप गाड़े देख रहे हैं, कुछ लोग गाड़े बोलते हैं, कुछ लोग इसको मुर्चा भी बोलते हैं। ये हरे का निशान लग रहा है यहाँ पे। ये अगर आपका घोड़ी का छोटा है तो आप अपनी घोड़ी में डांस डाल सकते हैं। अगर ये मुर्चा, ये गाड़ा बड़ा है तो उसमें घोड़ी को नुकसान हो सकता है। अगर आपकी घोड़ी की हाइट छोटी है और मुर्चा छोटा है तो आप अपनी घोड़ी में डांस सिखा सकते हो, डांस डाल सकते हो। और आपकी घोड़ी की हाइट लंबी है, मतलब 61 से बाहर है, 63, 64, 65 हाइट घोड़ी की है और मुर्चा या गाड़ा बड़ा है तो आप घोड़ी पे डांस ना सिखाएं घोड़ी को, क्योंकि उसमें क्या होता है कि ये मुर्चा है, ये टूटने का ज़्यादा चांसेस रहता है। ये फड़ होती है ना, ये ज़्यादा टूटने का ज़्यादा चांस होता है, यानी कि घोड़ी को डांस सिखाते होता। तो जितना छोटा गाड़ा होगा, छोटी हाइट होगी, उस घोड़ी को अगर आप डांस सिखाएंगे तो अच्छा होगा। और हाइट वाली घोड़ी होगी और ये मुर्चा या गाड़ा बड़ा होगा, उस घोड़ी को आप नाच या डांस ना सिखाएं। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी कि कौन सी घोड़ी में आपको डांस सिखाना चाहिए, कौन सी घोड़ी में नाच डालना चाहिए। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं कोई और अच्छी जानकारी के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद।